15 सितम्बर 2023 प्राता मुर्ली ओम शांती बाप दादा मधुबन मीठे बच्चे तुम रूद्र ज्यान यग्य में बैठे हो, रूद्र शिवबाबा तुम्हें जो सुनाते हैं, वह सुनकर दूसरों को जरूर सुनाना है प्रश्ना पापने भी यग्य रचा है और मनुष्य भी यग्य रचते हैं, दोनों में कौन सा मुख्य अंतर है? उत्तर मनुष्य रूद्र यग्य रचते हैं कि शांती हो अर्थात विनाश नहो लेकिन बाप ने रूद्र यग्य रचा है कि इस यग्य से विनाश ज्वाला निकले और भारत स्वर्ब बने बाप के इस रूद्र ज्यान यग्य से तुम नर से नारायन अर्थात मनुष्य से देवता बन जाते हो। उस यग्य से तो कोई भी प्राप्ती नहीं होती है। गीत तुम्हारे बुलाने को जी चाहता है। ओम शान्ती यह कितना मीठा गीत है और कितना अर्थ सहित है जो विशाल बुद्धी वाले होंगे वा अच्छी रीती समझ सकेंगे। बुद्धी भी नंबरवार है ना। उत्तम अध्यमकनिष्ट होते हैं। उत्तम बुद्धी वाले इसका अर्थ अच्छी रीती समझ सकते हैं तुम्हारे बुलाने को जी चाहता है यह कौन यार करते हैं बच्चे कौन से बच्चे बच्चे तो धेर है जो ब्रामण बने हैं जो देवता थे जनोंने ही पूरे 84 जन्म लिये हैं उन्होंने ही जास्ती बुलाया है वही शिव अथ्वा सोमनात के मंदिर की स्थापना करते हैं सिद्ध होता है हम जो पूजय देवी देवता थे अभी पुजारी बने हैं बरोबर हम पूजय थे फिर पुजारी बने तो सोमनात शिव की पूजा करते हैं रूद्र यग्य बहुत रचते हैं. रूद्र ज्यान यग्य कभी नहीं रचते. रूद्र यग्य नाम रखते हैं. अभी भी रूद्र यग्य रच रही हैं. तुम बहुत अच्छा समझा सकते हो रूद्र कौन है? क्या रूद्र ने कभी यग्य रचा था? कैसे रचा फिर क्य उसकी सिध्धी हुई? यह तो कोई नहीं जानते. तुमको अभी ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है. परम्पिता परमात्मा के सिवाए ज्ञान का तीसरा नेत्र कोई दे नहीं सकता. ज्ञान सागर परम्पिता परमात्मा को ही गाया जाता है. मनुष्य को ज्ञान सागर नहीं क अविनाशी ज्ञान रतनों का दान करो फिर हम भी दान लेकर औरों को करेंगे बहुत सहज है सिर्फ याद दिलाएंगे कि तुम्हारे दो बाप है भक्ती मार्ग में दो बाप हो जाते है सत्युगत्रेता में लौकिक बाप ही होता है वहाँ वर्षा भी तुम इस समय के पुरुशार्थ अनुसार पाते हो तो तुम बच्चों का माथा फिरना चाहिए ऐसी ऐसी जगा जाकर पूछना चाहिए कि रूद्र यग्य किसने रचा था क्या रूद्र ज्ञान यग्य है या रूद्र यग्य है असुल नाम है रूद्र ज्ञान यग्य रूद्र तो है निराकार वह कैसे यग्य रचेगा? जरूर शरीर धारन करना पड़े दक्ष प्रजापती का यग्य भी मनाते आते हैं दिखाते हैं दक्ष प्रजापती यग्य में अश्व को स्वाहा करते हैं घोरे को टुक्रे टुक्रे कर जलाते हैं। उनको दक्ष प्रजापती यग्य कहते हैं। यह तुम अभी जानते हो तो वहां लिखना चाहिए यह कौन सा यग्य है। बड़ा भबके से यग्य करते हैं। बहुत पैसे इकठे करते हैं। बड़े बड़े आदमी दान करते हैं। कोई एक सो निकालते, कोई पाच सो निकालते। इस रूद्र ज्यान यग्य में तो तुम सारे स्वाहा होते हो। उसमें तो थोड़ा थोड़ा पैसा निकाल इकठा करते हैं फिर ब्रामन को दक्षणा मिलती है यहां तो तुमको स्वाहा होना पड़ता है वहां स्वाहा होने की बात नहीं यहां बच्चे कहते हैं बाबा तनमंधन सहित मैं आता हूँ वहां ऐसे नहीं कहेंगे आहुती में कभी ऐसे नहीं डालेंगे आरती आदी होगी चंदा चीरा होगा, बड़ों-बड़ों से लेते हैं, तुम बच्चे जानते हो इस रूद्र ज्यान यग्य से ही विनाश ज्वाला प्रजवलित हुई है, वहां यग्य रचते हैं, शांती के लिए, विनाश के लिए नहीं, वहां शांती का बड़ा आवास करते हैं, शांती तो सारी दुन्या में चाहिए ना, परमात्मा है शांती का सागर, तुम बच्चों को अर्थ समझाया जाता है, अखबार पढ़ते हो तो ख्याल चलना चाहिए कैसे हम सब को समझाए, बाप जानते हैं कैसे बीके, दुकान संभाल रहे हैं, सेठ का कौन सा दुकान अच्छा चलता है, क हमा है गोथरी, यहां बड़ी रमनीक बाते हैं, तो रूद्र ज्यान यग्य के लिए तो लिखा हुआ है, इससे विनाश ज्वाला निकली, वहां यग्य करते हैं, शांती के लिए, यहां है सच्चा सच्चा यग्य, उन ब्रामनों के तो अनेक सेठ होते हैं, यह तुम ब्र रूद्र बाप कहो, शिफ कहो, सोमनात कहो, उसमे ग्यान यग्य रचा है, जिसमें तुम बैठे हो, वहां यग्य तो दो चार दिन चलेगा, तम्हारा यह रूद्र ग्यान यग्य तो बहुत बड़ा है, उसमें टाइम लगता है, यहां है नर्शे नारायन अथवा मनुश् वह तो ऐसे नहीं कहेंगे बाप बैट समझाते हैं कैसे उन्हों को सावधान करो बड़ोमडों को बोलो यह तुम जो यग्य रचते हो उसमें भूल है परम्पिता परमात्मा कल्पकल्प संदम पर आते हैं शास्त्रों में युगे-उगे लिख दिया है यह भूल कर दी है वैसे ही रूद्र यग्य रचते हैं वास्तव में रूद्र ज्ञान यग्य है शिफ का नाम है रूद्र उसमें ही ज्ञान यग्य रचा है जैसे इब्राहम ने अपना इसलाम धर्म स्थापन किया बुध ने बौधी धर्म स्थापन किया वैसे रूद्र का है ज्ञान यग्य जिससे विनाश ज्वाला प्रजवलित होगी. तो गोया वो लोग शांती के लिए यग्य रचते हैं, अर्थात विनाश नहीं चाहते. स्वर्ब की स्थापना के लिए नर्ग का विनाश हो, तो अच्छा ही है ना. भारत है अविनाशी खंड. जरूर भारत के मनुष्य संप्रदाय बहुत ज्यादा होने चाहिए. आदी सनातन देवी देवता धर्म था. उनको सारा कल्प हुआ है. शास्त्रों में 33 करोड लिख दिया है. परंतु यह तो समझाना चाहिए जरूर और धर्म वालों से देवता धर्म की आदम शुमारी जास्ती होगी लेकिन वह कनवर्ट हो गए हैं तो कैसे निकले? बौध्धी, क्रिश्चियन, मुसल्मान आदी जाकर धेर बने हैं. इसलिए थोड़ी संख्या हो जाती है. यह भी ड्रामा. इसमें समझने की बड़ी विशाल बुद्धी चाहिए. ज परन्तु जो अच्छी रीती धार्ना कर और कराते हैं, प्रजा बनाते हैं, वही अच्छा पद पा सकते हैं. तो यह गीत एक्यूरेट है बुलाने को जी चाहता है. सबसे पहले 84 जन्म किसने लिए होंगे? जो पहले पहले थे, वह थे ही देवी देवताए. सो भी भारत में थे. अभी तो कोई कहां, कोई कहां कनवर्ट हो गए हैं. कई तो भारत से बाहर चले गए हैं. नहीं तो वास्तव में भारत जैसा बड़ेते बड़ा तीर्थ और कोई है नहीं. और सभी धर्म स्थापक जो हैं, उन्हों को भी पावन बनाने के लिए भगवान को भारत में आना पड़ता है, क्योंकि सब पतित है, सब को पावन बनाने वाला एक है. यह तुम जानते हो, तुम्हारे में भी नंबरवार यथार्थ रीती जान सकते हैं. तुम कहेंगे हम रूद्र ज्यान यग्य में बैठे हैं, ऐसा कोई यग्य होता है क्या, जिसमें इतना समय करते हो. रूद्र जो ग्यान सुनाते हैं, वह सुनते ही रहते हो. जहां तक रूद्र बाबा इस शरीर में है, सुनाते ही रहेंगे. प्रजापिता ब्राहमा भी तो जरूर यहा होगा ना. ब्रहमा का दिन और ब्रहमा की रात गाई हुई है सुक्ष्मव तन्वासी ब्रहमा का थोड़े ही दिन और रात बनाएंगे वह तो सुक्ष्मव तन्वासी देवता है दिन और रात का प्रश्न यहां का है ब्रहमा की रात माना पतिक फिर वही पावन बनते हैं तो दिन होता है ब्राहमा को भी पावन बनाने वाला वह एक सद्गुरू है सद्गुरू सद्गुरू तीनों इकठे है पहले जरूर बाप के बच्चे होंगे फिर पद्टीचर से पाएंगे नमबरवार है ना यहां भी बुद्धी में रहे तो कितनी खुशी रहे तुम पहले बेहत के बाप के थेना यहां आए हो पाट बजाने भक्ती मार्ग में बेहत के बाप को याद करते आए हो क्योंकि वह है स्वर्ग का रच्चिता जरूर स्वर्ग की राजाई देने वाला होगा यह समझाना तो बड़ा सहज है सेंसीबुल ही समझा सकेंगे वास्टव में सेंसीबुल तुम ब्रामन हो तुम्हारे में जो अकलमंद है उनमें भी नमबरवार है दुनिया के अकलमंद भी नमबरवार है ना यहां भी जो sensible बनते जाएंगे वह जरूर अच्छा नंबर पाएंगे हर एक अपनी दिल से पूछे हम कहां तक sensible बना हूँ जैसे बाबा मुरली चलाते हैं वैसे वहां भी तुम्हारी मुरली चल सकती है तुम उन्हें समझाओ की रूद्र यग्य और रूद्र ज्यान यग्य में रात दिन का फर्थ है रूद्र ज्यान यग्य रचा तो उससे विनाश ज्वाला निकली भारत स्वर्व बना और यह फिर यग्य रचते हैं विनाश नहो अर्थात स्वर्ग स्थापन नहो। यह तो उल्टी बात हो गई। तब तो बाबा कहते हैं मैं इन सबता उधार करने आता हूँ। रूत्र ज्ञान यग्य रचता हूँ। तो तुम प्रतिग्या करते हो बाबा, हम आपसे सुनकर और सुनाएंगे। अच्छा औ फर्स्ट क्लास पॉइंट है। उस यग्य में तो जोतिल आदी डालते हैं। मेरे रूद्र ज्ञान यग्य में तो सारी पुरानी दुनिया की सामगरी स्वाहा हुई थी। परन्तु यह सब बाते कोई की बुद्धी में अच्छी रीती धारण नहीं होती। बाब को याद नहीं करते हैं तो बुद्धी का ताला नहीं खुलता। बाबा कहते हैं हम भी क्या करें। इस समय सब की बुद्धी पतित है उनको पावन बनाता हूँ। जो मेरे को याद नहीं करते उनमें धारण नहीं हो सकती। बुद्धी का ताला कैसे खुले। याद से ही खुलेगा मोस्ट बिलवेड बाप है, उनकी बड़ी महीमा करते है शिव बाबा की कितनी महीमा है शिव की पूजा भी होती है, तो जरूर आता होगा न बिगर आर्गंस क्या आकर करेंगी? तो अब ब्रहमा में आया हुआ हूँ तुम बच्चे बाप दादा के सामने बैठे हुए हो परन्तु देह भिमान होने कारण इतना लव, बाप के लिए रिगार्ड नहीं रहता डाइरेक्शन पर मुश्किल चलते हैं आहंकार में आ जाते हैं पाप केहते हैं, मैं निरहंकारी हूँ, तुमको इतना अहंकार क्यों आता है? बस समझते हैं, मैं ही होश्यार हूँ इतना देह भिमान आ जाता है अब कोई का पती मर जाता है, तो उसकी देह खम हो गई बाकी आत्मा निकल गई, फिर ब्रामन में आत्मा को बुलाते हैं देह को तो नहीं बुलाते भावना रखते हैं, तो भावना का भाड़ा मिलता है पती को याद करते रहे, तो पती का साक्षातकार कर लेंगे बाबा साक्षातकार तो कराते हैं, ना ऐसे बहुतों का प्यार होता है आएगी तो आत्मा ना कोई का स्त्री में प्यार है तो भावना का भाड़ा मिल जाता है स्त्री को देख लेते हैं चीज ले आते हैं, खुद उनको पहनाते हैं ऐसे बहुत कुछ होता आया है आगे बहुत विधी से खिलाते थे ऐसे बहुतों को हो सकता है, परंतु वह चाबी एक ही बाप के हाथ में है, बाप कहते हैं यह साक्षातकार की बाते भी ड्रामा में नून्धी हुई है, साक्षातकार कराया ड्रामा चला ठहरता नहीं है, ड्रामा को भी अच्छी रीती जानना होता है, अरे बाबा का तो अच् प्यार रखना बड़ा मुश्किल समझते हैं, समझते हैं, वह तो निराकार है। कहते हैं, यह तो उनका रत है, इनको हम क्या करेंगी? हम तो निराकार को ही याद करेंगे। यह बड़ा मुश्किल किसकी बुद्धी में रहता है। ऐसे बहुत हैं, जो गपोडे लगाते हैं, हमारा बाबा में बहुत प्यार है, हम इतने घंटे बाबा को याद करते हैं। प्यार और गुड मॉर्निंग। रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते। धारा के लिए मुख्यसार। एक अरपण होने के साथ साथ अपनी बुद्धी को विशाल बनाना है। उंच पत के लिए अच्छी रीती धाना करनी और करानी है। दो, बाब समान निरहंकारी बनना है। अहंकार छोड बाब से अती लव्वा रिगार्ड रखना है। देह भिमान में नहीं आना है। मालिक बन करमेंद्रियों से कर्म कराने वाले करमयोगी कर्मबंधन मुक्तभव। ब्रामन जीवन कर्मबंधन का जीवन नहीं, करमयोगी जीवन है। करमंद्रियों के मालिक बन जो चाहो, जैसे चाहो, जितना समय कर्म करने चाहो वैसे करमेंद्रियों से कराते चलो तो ब्रामन सो फरिष्टा बन जाएंगे कर्म बंधन समाप्थ हो जाएंगे यहां देह सेवा के अर्थ मिली है, कर्मबंधन के हिसाब किताब की जीवन समाप्थ हुई पुरानी देह और देह की दुनिया का संबंध समाप्थ हुआ, इसलिए इसे मरजीवा जीवन कहते है स्लोगन दिलाराम के साथ का अनुभव करना है, तो साक्षीपन की स्थिती में रहो